नमो रियंताणं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो वज्राणं नमो लोह्य त्रिकालवर्ती सर्वसाहुणं। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणि मंगलम कुंद कुंदार्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल्यमांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रदानं सर्वधर्माणं जैनं जयतु शासन। ओंकार बिंदु संयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। नमः Samaysaar आय स्वानुभूत्या चकासते चित्स्वभावाय भावाय सर्वभावान्तरचिते। अज्ञानतिमिरान्धानं ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे। आत्मा ज्ञानं स्वयं ज्ञानं ज्ञानादन्यत् करोति किं परभावस्य कर्तात्मा मोहोऽयं व्यवहारिणं। मंगलमय मंगलकरं वीतरागविज्ञान नमो ताहि जाते भये अरिहंतादि महान। ओम नमः सिद्धेभ्य, नमः सिद्धेभ्य, नमः सिद्धेभ्य। महावीर परमात्मा के शासन में, कुनकुन आचार्य भगवान की आमनाई में, अमृतचंद्र आचार्य भगवान की परंपरा में, परम कृपालु पूज्य गुरुदेव श्री के मंगल प्रभावना योग में, इस पंचम काल में पूज्य गुरुदेव श्री का जो योग हुआ, मानो भूतकाल के तीर्थंकर महावीर परमात्मा की ओम ध्वनि, वर्तमान में सीमंधर परमात्मा की ओम ध्वनि एवं भावी में होने वाले अनंत तीर्थंकरों की ओम ध्वनि का सार पूज्य गुरुदेव श्री के मुखारविंद से अपने को मिला। यानी तीनों काल के तीर्थंकर भगवंतों का योग हमें हुआ।
इसलिए पूज्य सोगानी जी कह रहे हैं कि पूज्य गुरुदेव श्री हमारे लिए अनंत तीर्थंकरों से अधिक है। जो बात अनंत तीर्थंकरों के सानिध्य में ओम ध्वनि में बात जो समझ में नहीं आई, आज यदि बात समझ में आती है तो पूज्य गुरुदेव श्री हमारे लिए अनंत तीर्थंकरों से अधिक है। ये बात माननी होगी, क्योंकि अनादिकाल से एक कार्य नहीं हुआ, द्रव्य दृष्टि नहीं हुई। द्रव्य दृष्टि को छोड़कर सारा का सारा कार्य, माने बारह अंग चौदह पूर्व में से ग्यारह अंग नौ पूर्वों का ज्ञान अनंत बार हुआ, जबकि कुनकुन आचार्य भगवान के वक्त में एक अंग का ज्ञान पूरा नहीं था। तो हमने उसमें क्या नहीं समझा कि मैं परिपूर्ण अपरिणामी परमात्मा हूँ, इस बात को नहीं समझा। यानी कि पर्याय का लक्ष्य नहीं छूटा, यानी कि व्यवहार का पक्ष नहीं छूटा, प्रमाण ज्ञान का लोभ नहीं छूटा, निश्चयाभास का डर नहीं छूटा। व्यवहार का पक्ष, प्रमाण ज्ञान का लोभ, निश्चयाभास का डर, ये तीन कारण के वजह से हम मैं वर्तमान में परिपूर्ण परमात्मा हूँ, ये बात मानने में नहीं आई। एकांत हो जाएगा प्रभु, एकांत हो जाएगा तो डर मत, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, निश्चयाभासी हो जाएगा। अनादिकाल से व्यवहाराभासी तो है, यदि एक बार निश्चयाभासी हो जाएगा तो फर्क क्या पड़ेगा। प्रभु जिसके अंतरंग में जिनवाणी माता है, मस्तिष्क पे सिमंदर परमात्मा है, हृदय में गुरुदेव श्री की वाणी है, देवशास्त्र गुरु का सानिध्य है, जिन मंदिर की दर्शना है, वो कभी निश्चयाभासी हो ही नहीं सकता। वो निश्चय का अभ्यासी हो, चिंता मत कर। निश्चय का अभ्यासी होने का मार्ग है प्रभु। तो पूज्य सुगानी जी ये 580 नंबर के बोल में कल ये कह रहे थे कि सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा के साथ सभी जीवों को सम्यक दर्शन प्राप्त करना है। अब जिसको सम्यक दर्शन प्राप्त करना है उसका विषय जो आत्मा है वो कैसा है? वो एक है, उसमें ज्ञान दर्शन चारित्र नहीं है। ये बात आपको मानना पड़ेगा। वस्तु को समझाने का कोई उपाय नहीं होने के कारण अभेद में भेद करके समझाया जाता है, लेकिन समझना तो अभेद से ही पड़ता है। समझाया जाता है भेद से, समझाया जाता है अभेद से, क्योंकि वस्तु स्वाभाविक अभेद है। अब जो वस्तु स्वाभाविक अभेद है वो उसको अभेद ही देखना होगा।
ये ज्ञान दर्शन चारित्र आत्मा में ये व्यवहार है प्रभु, ये उपजाया हुआ व्यवहार है। एक बार वहां से खिसक जा, मैं ज्ञायक मात्र वस्तु, निर्विकल्प मात्र वस्तु, अपरिणामी परमात्मा मात्र वस्तु में हूं। तो कहते सुगनी सब कि अभी के जीवों को ये बात नहीं जचती। कौन सी बात? मैं अपरिणामी परमात्मा हूँ, ये बात जचती नहीं है। क्यों नहीं जचती है? क्योंकि प्रमाण ज्ञान के लोभ में आत्मा को यदि अपरिणामी मानेंगे तो प्रमाण ज्ञान नहीं होगा और एकांत हो जाएगा। ऐसी आड़ लगाकर, ये आड़ लगाता है कि एक एकांत हो जाएगा तो प्रमाण ज्ञान नहीं होगा। प्रभु एकांत हो जाएगा तो प्रमाण ज्ञान निश्चय से होगा। एकांत में आ जा एक बार, मैं अपरिणामी परमात्मा हूं ऐसा एकांत में आ जा, नियम से सम्यक ज्ञान होगा, नियम से प्रमाण ज्ञान होगा। एक का लक्ष्य अनेकांत का जन्म होता है। उसलिए कृपालु देव ने भी कहा है, अनेकांत पण सम्यक एकांत एवं निज पदनी प्राप्ति सिवाय अन्य हेतु ये उपकारी नहीं। कि अनेकांत में भी एकांत ही बताना है। मैं ज्ञायक हूँ और राग रूप नहीं हूँ, तो जो नहीं हूँ उसकी चर्चा कहाँ करनी है? जो हूँ उसकी चर्चा करे तो मैं ज्ञायक हूँ। अनेकांत में से भी एकांत को निकालना, और एकांत में आएगा तो नियम से प्रमाण ज्ञान होगा, होगा और होगा। डरो मत, घबराओ मत प्रभु, यह सुरवीरों का मार्ग है। वचनामृत वितरागना परम शांत रस मूल, औषध जे भव रोगना कायर ने प्रतिकूल। पूज्य गुरुदेव श्री कहा करते थे कि ये मार्ग म्यान में तलवार लेके घूमने वाले का नहीं है। म्यान से तलवार निकाल कर एक घाव और जो टुकड़ा करे उसका मार्ग है। द्रव्य और पर्याय दो टुकड़ा कर दे प्रभु, अन्य द्रव्यों के साथ टुकड़े करने की तो बात ही नहीं है जैन दर्शन में, वो तो तेरे से सर्वथा भिन्न है। लेकिन जब ज्ञान से बात करते हैं तब कथनचित भिन्न अभिन्न की बात करते हैं, और श्रद्धा से बात करते हैं तो सर्वथा भिन्न की बात। तो अपन को श्रद्धा से चलना है। श्रद्धा के अंदर में मैं परिपूर्ण परमात्मा हूँ, एकमात्र बात जो है वो तुझे स्वभाव का दर्शन कराएगी। तो सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा ज्योति के दो सौ छियासी नंबर का एक बोल है, बहुत सुंदर बोल है।
प्रश्न, सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा कैसा है? सबको सम्यक दर्शन करना है ना। अब जिसको सम्यक दर्शन करना है उसका विषय तो आत्मा कैसा है, उसका विषय जो आत्मा है वो कैसा है? तो कहते हैं सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा ध्रुव, अभेद, एकरूप, शुद्ध, अखंड, कूटस्थ, अपरिणामी है। कहीं पे प्रमाण की बात नहीं है, कहीं पे द्रव्य पर्याय की चर्चा नहीं है। सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा ध्रुव, अभेद, एक रूप, शुद्ध, अखंड, कूटस्थ, अपरिणामी है। प्रभु यहाँ पे देखना होगा, सम्यक दर्शन प्राप्त करना है तो उसका विषय तो ऐसा है, ध्रुव है, अखंड है, एक रूप है, अभेद है, कुटस्थ है, अपरिणामी है, सो मैं हूँ। वस्तु को इसके अलावा देखने का कोई विधान ही नहीं है प्रभु। अनादिकाल से तूने सम्यक दर्शन के चक्कर में मिथ्यात्व को प्रबल किया। Samaysaar नाटक के प्रवचन में पूज्य गुरुदेव श्री कहते हैं कि सम्यक दर्शन के लोभ में तूने मिथ्यात्व को प्रबल किया, क्योंकि पर्याय दृष्टि नहीं छूटी। अब जब आत्मा में राग होता ही नहीं है, अनादि अनंत काल में किसी भी जीव की पर्याय में राग होता ही नहीं है, ज्ञानी होता है तो अरिहंत का द्रव्य गुण पर्याय, वैसा हमारे द्रव्य गुण पर्याय, अरिहंत का द्रव्य शुद्ध हमारा द्रव्य शुद्ध, अरिहंत का गुण शुद्ध हमारे गुण शुद्ध। उनकी पर्याय के अंदर में ज्ञायक जानने में आता है, हमारी पर्याय में ज्ञायक जानने में आता है। राग होता कहाँ पर है प्रभु? जो पुद्गल के परिणाम है उसको अपने साथ क्यों जोड़ते हो प्रभु? आत्मा में राग होता ही नहीं है। पूरे Samaysaar परमागम के अंदर में राग को पुद्गल का परिणाम कहा। जो जड़ है, अचेतन है, अजीब है, जो तेरे में होता ही नहीं है, तेरे से सर्वथा भिन्न है। प्रभु यहाँ तो ये कहते हैं एक समय की पर्याय तेरे से सर्वथा भिन्न है। जब तक पर्याय के ऊपर लक्ष्य रहता रहेगा तब तक सम्यक दर्शन नियम से नहीं होगा, बात कहते हैं। एकांत हो जाएगा ऐसी आड़ लगाकर पर्याय का लक्ष्य नहीं छोड़ना चाहते हैं। वो चाहता नहीं कि पर्याय का लक्ष्य छोड़े, हमें और कुछ नहीं चाहिए, हमें सम्यक दर्शन चाहिए, कुछ नहीं चाहिए मुनिपना चाहिए, कुछ नहीं चाहिए मोक्ष चाहिए। तो तू आड़ लगा रहा है पर्याय का, प्रमाण ज्ञान का आड़ लगाकर तुझे सम्यक दर्शन प्राप्त नहीं हो सकता प्रभु।
क्योंकि सम्यक दर्शन प्राप्त करने का विधान मुफ्त में है, उसकी कोई कीमत नहीं है। मैं अपरिणामी परमात्मा हूँ ऐसा विश्वास में सम्यक दर्शन सहज में प्रकट होता है। निर्विकल्पता सहज में प्रकट होती है। विकल्प भी सहज, निर्विकल्पता भी सहज और त्रिकाली भगवान आत्मा भी सहज। तो ये सहज का धंधा है, सहज का मार्ग है। प्रभु यहाँ पे तू एक समय भी विकल्प का नाश करने का अभिप्राय रखेगा या निर्विकल्पता प्रकट करने का अभिप्राय रखेगा, उसका फल संसार ही है। ये बात प्रभु तुझे माननी होगी। देखिए क्या कहते हैं, पर्याय का लक्ष्य नहीं छोड़ना चाहते, इसी कारण से, इस ही कारण से वे अपरिणामी चैतन्य तत्व को प्राप्त नहीं होते हैं। सम्यक दर्शन क्यों नहीं होता? क्योंकि तू प्रमाण ज्ञान का आड़ लगाता है, उसलिए अपरिणामी तत्व का भाव जो है उसकी तुझे महिमा नहीं आती। त्रिकाल एक रूप रहने वाला मैं, त्रिकाल अवैध अखंड, सकल निरावरण अखंड एक प्रत्यक्ष प्रतिभासमय अविनस्वर शुद्ध पारिणामिक परम भाव लक्षण निज परमात्मा द्रव्य, वही मैं हूँ, वही मैं हूँ, वही मैं हूँ। बस इतना मेरा वस्तु है, इतना मेरा अस्तित्व है। ये अस्तित्व ग्रहण करने की चीज नहीं है प्रभु। देखिए इसके लिए भी बहुत सुंदर बोल है। जिनवाणी का उपदेश के अंदर में क्या क्या पाया जाता है, तो कहते हैं वस्तु को ग्रहण करना, वस्तु को पकड़ना, वस्तु के सन्मुख वलना, ढलना, यह सब कथन मात्र में आता है। वस्तु को पकड़ना, वस्तु के तरफ झुकना, ढलना, ये कथन मात्र में आता है। असल में तो त्रिकाली वस्तु में अहमपना आ जाना, उसी को ग्रहण किया, सन्मुख हुआ, आश्रय लिया, पकड़ा, ऐसा कहते हैं। त्रिकाली वस्तु में अहमपना, मैं हूं, बस इतनी सी बात। उसी को पकड़ना, ढलना, वलना, पकड़ा, ग्रहण किया, सब कहने में आता है। पूज्य गुरुदेव से तीन सौ बीसवीं गाथा में कहते हैं कि पर्याय पर तरफ झुकी हुई थी, वो स्वभाव की तरफ अपने आप झुकी तो उसने आत्मा का आश्रय लिया, ऐसा कहने में आता है। मैं परमात्मा हूँ ऐसा जयघोष किया, उसी को आत्मा का आश्रय कहते हैं। आत्मा ना आश्रय देता है, परिणाम ना आश्रय लेती है, क्योंकि पर्याय भी निरालंबन तत्व है, पर्याय एक सत्य तत्व है, क्षणिक चक्रवर्ती, क्षणिक है लेकिन चक्रवर्ती है, उसको किसी का आधार की जरूरत नहीं, किसी का अवलंबन की जरूरत नहीं।
यह वस्तु की व्यवस्था इतनी सुंदर है कि प्रभु किसी को किसी का आलंबन आधार की जरूरत ही नहीं पड़े। असल में परिणाम भी सत्य है, उसको अन्य का अवलंबन नहीं है। परिणाम को किसी का अवलंबन ही नहीं है। तो अवलंबन की बात करती है कि द्रव्य का आश्रय ले, द्रव्य की तरफ झुक। ये पर्याय झुकती हुई उत्पन्न होती है। पर्याय को झुकाने का कोई व्यवहार नहीं है, पर्याय को झुकाने का कोई विधान नहीं है, कोई विधि नहीं है, क्योंकि पर्याय का आयु एक समय है और वर्तमान एक समय की पर्याय को तू पकड़ने जाएगा तो असंख्यात समय पहले की पर्याय मानसिक ज्ञान में पकड़ में आएगी। तो असंख्यात समय पहले की पर्याय भूतकाल हो गई, भूतकाल कुछ काम का नहीं है, वर्तमान पकड़ में नहीं आता, भविष्य अभी आया नहीं है, तो कौन सा परिणाम को तू झुकाएगा? झुकाने का अभिमान करके भ्रांति रूप संसार खड़ा करेगा। पूज्य गुरुदेव श्री के शब्दों में कहे तो एक प्रसंग कहता हूँ कि जब हम लोग सब कोई छोटे छोटे थे तो गुरुदेव श्री के पास में पांच सात बच्चे खड़े थे। गुरुदेव को ऐसा व्यवहार था बच्चे लोग के साथ में बच्चे जैसे हो जाते थे। तो उन्होंने प्रश्न पूछ लिया कि देवदर्शन की विधि શું છે? गुरुदेव श्री ने ऐसा प्रश्न पूछा, देवदर्शन की विधि क्या है? तो सब बच्चे लोग वीतराग विज्ञान बालबोध पाठ वाला सब कुछ पढ़े हुए थे। तो एक दिन जवाब दे दिया कि साहब जिन मंदिर में જઈને ચામડાની વસ્તુ પહેલા ઉતારી લેવી, जिन मंदिर में जाके चमड़े की वस्तु पहले उतार देनी चाहिए, फिर स्वच्छ पानी से हाथ पांव धो लेना चाहिए, फिर मंदिर की सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते नी सही नी सही नी सही बोलना चाहिए, और करके जिनेंद्र भगवान के सामने खड़ा होकर उसकी गुणगान उसकी महिमा गाते गाते तीन प्रदक्षिणा देनी चाहिए। ये भगवान के दर्शन की विधि है। गुरुदेव का तत्काल उत्तर आया कि तो पर भगवान दर्शन विधि, स्व भगवान दर्शन विधि શું? तो बच्चे लोग बोले प्रभु आप ही बताइए। तो गुरुदेव ने कहा जैसे जिन मंदिर में भगवान के दर्शन की विधि है, ऐसे निज मंदिर में जाने के लिए भगवान की विधि है दर्शन की। तो क्या वहाँ पे बोले मंदिर में जाके चमड़े की वस्तु उतार दिया, तो यहाँ निज मंदिर में जाने के लिए चमड़ा है, ऐसे पकड़ा हाथ पकड़ के बोला है चमड़ा है, नो कर्म है ना वो चमड़ा है, उसको दृष्टि में से निकाल दो, ये चीज मेरी है वो दृष्टि में से निकाल दो। फिर स्वच्छ पानी से हाथ पांव धो लो। तो कर्म के कारण हम संसार में दुखी है, इस बात से हाथ पांव धो लो, क्योंकि कर्म पर द्रव्य है। कर्म कभी रुलाता नहीं, कर्म कभी तुझे दुखी करता नहीं, कर्म तुझे कोई सुखी करता नहीं, दोनों द्रव्य अत्यंत भिन्न भिन्न है। तो उससे हाथ धो लो। फिर नी सही नी सही नी सही नी सही माने संसार की सर्व प्रवृत्ति का त्याग, क्योंकि कुटुंब परिवार संसार नहीं है, इज्जत आबरू पैसा व्यापार संसार नहीं है। अपने परिणाम में होने वाले राग द्वेष भाव जो है ना, वो संसार है। पहले नौ कर्म को निकाला, फिर द्रव्य कर्म को निकाला, फिर भाव कर्म को निकाला। बोला जहाँ पे राग द्वेष के ऊपर से दृष्टि हटी, वहाँ पे वहाँ जिनेंद्र भगवान और यहाँ पे निज भगवान सामने आएंगे। और उसकी महिमा, उसकी गुणगाथा जहाँ गाओगे तो वहाँ पे तीन प्रदक्षिणा दिया, यहाँ पे तीन रत्नत्रय का जन्म हो जाएगा। यह सम्यक दर्शन की सीधी सादी विधि पूज्य गुरुदेव श्री बताते। अपन को सम्यक दर्शन का स्वरूप जो है ना, वो ख्याल में आना चाहिए। कि सम्यक दर्शन होता पर्याय में, लेकिन कौन पर्याय में होता है? जो पर्याय अपना कोने कोना द्रव्य के लिए खाली कर देता है, उस पर्याय के अंदर में सम्यक दर्शन होता है। उन्हें जिस पर्याय के अंदर में पर्याय को रहने के लिए जगह न हो, वो पर्याय का सर्वस्व समर्पण करे, मैं ज्ञायक, मैं परमात्मा। बाबूजी ये बात बहुत कहा करते थे, जिस पर्याय ने अपना कोने कोना खाली कर दिया हो, उस पर्याय में नियम से भगवान आत्मा विराजमान हो। ये बात का हर्ष होना चाहिए कि मैं ऐसी लोखंडी चट्टान हूँ कि जिसके पैर को चुम चुम के अनंत केवल ज्ञान की पर्याय निकले, फिर भी जिसका एक कण भी कम न हो, ऐसी लोखंडी चट्टान मैं हूँ, ऐसी अद्भुत वस्तु मैं हूँ, ऐसा अपूर्व परम पारिणामिक भाव मैं हूँ। तो कहते हैं इस ही कारण से वे अपरिणामी चैतन्य तत्व को प्राप्त नहीं होते हैं। नहीं होने का कारण क्या? प्रमाण ज्ञान को सामने रखा, अपरिणामी हूँ, एकांत हो जाएगा। प्रभु डर मत, एकांत नहीं होगा, सम्यक अनेकांत का जन्म होगा। ऋषि के बाद का दूसरा प्रश्न, शास्त्र में आत्मा को भेदाभेद स्वरूप कहा है और आप तो आत्मा को अभेद कहते हो, इसमें आपका क्या प्रयोजन है? तो कहते हैं प्रमाण ज्ञान की अपेक्षा से आत्मा को भेदाभेद स्वरूप कहने में आता है। जब पूरी वस्तु बतलानी हो, अन्य द्रव्य से अपना द्रव्य भिन्न बतलाना हो, तब द्रव्य गुण पर्याय की व्यवस्था बतलाई जाती है, भेदाभेद स्वरूप आत्मा बतलाया जाता है। लेकिन वास्तव में सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा तो अभेद ही है।
अनंत गुणात्मक एक आत्मा है। आत्मा में अनंत गुण नहीं है, अनंत गुण है लेकिन एक रूप है। अनंत अनंत रूप नहीं है, अनंत एक रूप है, अनादि अनंत एक रूप है। तो कहते हैं सम्यक दर्शन का विषयभूत आत्मा तो अभेद ही है, क्योंकि सम्यक दर्शन का विषय भेद नहीं है, इसलिए भेदाभेद के लक्ष्य से सम्यक दर्शन की प्राप्ति नहीं होती, इसलिए प्रमाण ज्ञान के लक्ष्य से सम्यक दर्शन की प्राप्ति नहीं होती। द्रव्य पर्याय का ज्ञान करने के अभिप्राय से आत्मा की अनुभूति नहीं होती। आत्मा की अनुभूति अभेद एक ज्ञायक के लक्ष्य मात्र से ही होती है और कोई विधि से नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता। हमने अनंत काल में प्रयत्न बहुत किए, तो प्रयत्न में कुछ बाकी नहीं रखा, लेकिन मैं परिपूर्ण परमात्मा वर्तमान में ही हूँ इसका विश्वास नहीं किया। परमात्मा बनने का प्रयत्न किया। अब जो परमात्मा बनने का प्रयत्न करता है वो अपने आप को पामर देखता है, और जो अपने आप को पामर देखता है उसकी पामरता कभी मिट नहीं सकती, और जो अपने को परमात्मा देखता है उसको पामरता खड़ी रह नहीं सकती। जो परमात्मा देखे उसकी पामरता खड़ी नहीं रह सकती, जो अपने को भगवान बनने का देखे उसको पामरता मिट नहीं सकती। अनादिकाल से पामरता नहीं मिटी, उसका कारण एकमात्र है कि हमने भगवान बनने का प्रयत्न किया, भगवान हूँ इसका विश्वास नहीं किया, इसकी स्वीकृति नहीं की, इसका एहसास नहीं किया, इसका स्वीकार नहीं किया। ये मार्ग मात्र और मात्र स्वीकार का है, करना कुछ नहीं है। भगवान आत्मा अपने स्वभाव में परिपूर्ण, पर्याय अपने में क्रमबद्ध। न आपको पर्याय में कुछ करना है, न द्रव्य में कुछ करना है। द्रव्य को परिपूर्ण परमात्मा मानना है, वो मैं हूँ ऐसा विश्वास, उसका नाम सम्यक दर्शन। ये सम्यक दर्शन कोई, कोई विराट कार्य नहीं है कि जो नहीं हो सकता। अपनी भूल भ्रांति के वजह से नहीं होता वो अलग बात। कुछ नहीं करना उसका नाम पुरुषार्थ, करना उसका नाम कर्तृत्व बुद्धि, अनंती कर्तृत्व बुद्धि। हम अनंती कर्तृत्व बुद्धि को लेकर चले अनादिकाल से। स्वभाव त्रिकाला करता और हम कर्तृत्व भाव से चलते हैं। कुछ नहीं करना, सम्यक दर्शन करना। प्रभु मिथ्या तो प्रबल हो गया, तुझे पता ही नहीं चला। ये परिणाम का प्रेम, परिणाम की मिठास, परिणाम का लक्ष्य, परिणाम का एकत्व, परिणाम का अहमपना स्वभाव का लक्ष्य करने नहीं देता। उसलिए जिसको होता उसको एक समय में क्यों होता है? जिसने अपने को अपरिणामी माना वो अपरिणामी है। अपरिणामी होना तो नहीं है, अपरिणामी है उसका विश्वास करना है।
मेरे को सिद्ध होना नहीं है, मैं सिद्ध हूँ। वो सिद्धालय वहां पे नहीं है, सिद्धालय यहाँ पे है। देहालय में ज्ञायक नहीं विराजता, ज्ञायक ज्ञायक लोक में विराजता है। प्रभु कुछ करने का नाम ही अनंत कर्तृत्व है। मात्र और मात्र अभेद के लक्ष्य से ही सम्यक दर्शन की प्राप्ति होती है। मात्र और मात्र अभेद के लक्ष्य से ही सम्यक दर्शन की प्राप्ति होती है। आप सम्यक दर्शन के पीछे मत दौड़ो, मिथ्यात्व टालने के पीछे मत रहो, विकल्प निर्विकल्प देखो ही मत, अनुभव हुआ नहीं हुआ देखो ही मत। मैं वर्तमान में परिपूर्ण अभेद एक अखंड परमात्मा तत्व हूं, इसका विश्वास करो। मैं ऐसा श्रद्धेय तत्व हूं जिसमें श्रद्धा नहीं बसती। मैं ऐसा ध्येय तत्व हूं जिसमें ध्यान नहीं बसता। श्रद्धेय में श्रद्धा नहीं बसती, जो श्रद्धेय तत्व ध्रुव है, श्रद्धा परिणाम है। श्रद्धा जब अपने को श्रद्धा भूल कर मैं श्रद्धेय हूं ऐसा जब कहती है, उसको श्रद्धा कहने में आता है। द्रव्य की श्रद्धा करो यह श्रद्धा करने का स्वरूप नहीं है। मैं द्रव्य हूं, मैं श्रद्धेय हूं, मैं परिपूर्ण परमात्मा हूं, मैं अभेद परमात्मा हूं, उसका नाम श्रद्धा है, जिसमें आनंद बहने लगता है। सही में आज गुरुदेव नहीं होते तो मैं परमात्मा हूं ऐसा कौन कहता? हूं भगवान, तू भगवान, भगवान हूं भगवान तू, भगवान हूं कहनार तू। गुरुदेव का उपकार क्या कहे, किस भाषा में कहे, किस शब्दों में कहे। आज पूज्य गुरुदेव श्री को 43 वर्ष हुए भरत क्षेत्र में से विदाई हुए, लेकिन गुरुदेव श्री की उपस्थिति हमेशा थी और हमेशा रहेगी। आज तत्वज्ञान पूज्य गुरुदेव श्री के माध्यम से जिस तरह से अक्षुण्ण रहा है, पंचम काल के अंत तक साढ़े अठारह हजार वर्ष तक किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है कि जैन शासन का क्या हुआ। तो गुरुदेव जैसे वक्ता लास्ट पच्चीस सौ वर्ष में देखे नहीं जाते हैं। और शायद आगे आने वाले साढ़े अठारह हजार वर्ष में भी गुरुदेव जैसे वक्ता होंगे कि नहीं, एक बहुत बड़ा प्रश्न है। तत्वज्ञान को इस परिमाण पे स्पष्ट करना, पूरे प्रवचन आज सुबह का आप सुन लो, एक ही बात, द्रव्य की दृष्टि, द्रव्य की दृष्टि, द्रव्य की दृष्टि, द्रव्य की दृष्टि। और द्रव्य की दृष्टि माने क्या? अरूपी तत्व, अमूर्तिक तत्व, उसकी दृष्टि कैसे हो, उसका लक्ष्य कैसे हो? मैं परमात्मा हूं, उसका नाम लक्ष्य है। मैं परमात्मा हूं, उसका नाम अहम है। मैं परमात्मा हूं, उसका नाम एकत्व है। प्रभु मार्ग बहुत सरल है, बहुत सरल। देखिए वही कहते हैं, परिणाम मात्र व्यवहार है। परिणाम की दृष्टि से दीनता आती है, पर्याय के रुकने में एकांत दुख होता है। पर्याय में रुकने से दुख होता है, एकांत दीनता आती है। ये सम्यक दर्शन प्राप्त करना है, दीनता के परिणाम है। हमें मोक्ष को प्राप्त करना है, दीनता के परिणाम है प्रभु, दुख के परिणाम है। आज गुरुदेव ने कहा ना, भगवान की वाणी सुनने का विकल्प दुख है, ओम ध्वनि सुनता विकल्प दुख रूप है प्रभु। जिसका परिणाम पाप हो या पुण्य, जिसका परिणाम संसार हो, वो दुखी तो है। मैं परमात्मा हूं ऐसा विकल्प दुख रूप है। मैं परमात्मा हूं ऐसा विकल्प परमात्मा को पीठ देकर खड़ा होता है। मैं परमात्मा हूं ऐसा विकल्प परमात्मा का अनुभव करते हुए नहीं होता है। मैं परमात्मा हूं ऐसा विकल्प परमात्मा को पीठ देकर खड़ा होता है। तो ये विकल्प खटकना चाहिए, विकल्प दुख रूप लगना चाहिए। फिर वो विकल्प किसी भी प्रकार का विकल्प हो, विकल्प मात्र से रहित, विकल्प मात्र जड़ के परिणाम, मन के परिणाम मेरे से अत्यंत भिन्न, उसलिए का विकल्प निर्विकल्पता देखो ही मत। जीव इस बात का तलाश करते रहता, तपास करते रहता कि अभी तक सम्यक दर्शन नहीं हुआ। आठ घंटा, दस घंटा, बारह घंटा Swadhyay करता हो, एकांत में बैठता हो, लेकिन दो चार महीने के बाद में कम से कम ये विकल्प एक बार तो आता ही है कि सम्यक दर्शन नहीं हुआ। ये मुमुक्षु जगत की सबसे बड़ी कमजोरी है आज के दिन में। वो जो कार्य करता है सर्वोत्कृष्ट है, लेकिन अभिप्राय जो है, वृत्ति जो है, सरासर झूठ और गलत है।
सुगानी साहब कहते देव शास्त्र गुरु को आके चोटा चिपक गया तो स्त्री के विषय को ऐसे चिपकता है, ऐसे यहाँ पे चोटा तो लाभ क्या हो? एक अशुभ परिणाम है, एक शुभ परिणाम, दोनों का फल संसार। वहां से हटकर स्वभाव की ओर आ। देखिए, निश्चय नहीं का पक्ष अच्छा है, व्यवहार नहीं के पक्ष की अपेक्षा, और निश्चय नहीं के पक्ष में अनुमान ज्ञान तक पहुंच सकता है, लेकिन अनुभव तक नहीं पहुंच सकता। निश्चय नहीं के पक्ष में अनुमान ज्ञान माने यहाँ तक पहुंचता है कि एक ज्ञानी पुरुष को आत्मा की अनुभूति हो, अनुभूति के पश्चात वो विकल्प में आवे, तब आत्मा का जितना ख्याल आता है उतना ख्याल अनुमान ज्ञान में अनुभव के पहले आ जाता है। लेकिन अंतर इतना है कि ज्ञानी को आनंद का वेदन होता है, इसको आनंद का वेदन नहीं होता है। तो निश्चय नहीं के पक्ष में अनुमान ज्ञान तक पहुंचता है, वो स्वभाव के पक्ष में अनुभव ज्ञान में पहुंचता है। तो स्वभाव क्या कहता है? द्रव्य स्वभाव और पर्याय स्वभाव, दो स्वभाव, दोनों के स्वभाव भिन्न भिन्न। पर्याय सक्रिय, द्रव्य निष्क्रिय। द्रव्य को पर्याय से कोई संबंध नहीं, पर्याय को द्रव्य के साथ कोई संबंध नहीं, नास्ति सर्वोपि संबंध। पर्याय परिणमती अपनी योग्यता से, अपनी क्रमबद्धता से, अपनी क्रम नियमितता से, अपनी योग्यता से। परिणमते परिणाम को परिणमाने वाला इस विश्व में कोई नहीं है। तो परिणाम को परिणमाना है, परिणाम को स्वभाव के तरफ ले चलना है, विकल्प को छोड़ दें, परिणाम को परिणाम की सत्ता में रहने दें। तू चाहेगा तो, नहीं चाहेगा तो परिणाम अपनी योग्यता के मुताबिक ही परिणामी। वहां से दृष्टि हटा ले और मैं त्रिकाली ध्रुव परमात्मा तत्व हूं, ऐसी दृष्टि कर। देखिए वो बात कहते हैं, परिणाम उत्पाद व्यय स्वरूप है और मैं तो अपरिणामी हूँ। पर्याय उत्पाद व्यय स्वरूप और मैं तो अपरिणामी ध्रुव तत्व हूँ, जिसमें उत्पाद व्यय नहीं है। निगोद से लेकर सिद्ध तक, निगोद से लेकर सिद्ध तक वैसा का वैसा ही हूं। निगोद से लेकर सिद्ध तक, मैं निगोद में हूं या सिद्ध में, मेरे को कोई अंतर नहीं पड़ता। निगोद में मेरे में कुछ बगाड़ नहीं होता और सिद्ध में मेरे में कोई सुधार नहीं होता। दोनों ही परिणाम एक समय के परिणाम मात्र है, उससे मैं भिन्न हूं। इतना निष्प्रभ जो हो सकता है, उसकी दृष्टि परिणाम के ऊपर से हट जाती है। निगोद और सिद्ध के बीच में जिसको कोई अंतर नहीं दिखे, अपने आत्मा का नहीं समझेंगे, आत्मा का स्वरूप नहीं समझेंगे तो निगोद में चले जाएंगे। इसके डर से Swadhyay करे, इसके डर से भगवान के देवदर्शन भक्ति पूजा करे, उसका इस मार्ग में कोई काम नहीं है।
परिणाम मात्र से भिन्न, एक समय के परिणाम मात्र से भिन्न, परिणाम भिन्न सत्ता, परिणाम भिन्न द्रव्य, परिणाम पर द्रव्य, परिणाम पर भाव और परिणाम है। है का मतलब यह होता है कि जिस परिणाम को है के रूप से भी याद नहीं करना पड़े उसका नाम है। परिणाम है ये द्रव्य उपादेय, परिणाम है ये द्रव्य उपादेय है ही नहीं रहा, उपादेय हो गया। है उसको कहते हैं जिसको आपको है के रूप में भी याद नहीं करना पड़े, दृष्टि पर्याय के ऊपर जाए ही नहीं, सीधी द्रव्य के ऊपर आवे। तो ये कहते हैं निगोद से लेकर सिद्ध तक वैसा का वैसा ही हूँ। परिणाम में प्रसरने के परिणाम जितना हो जाएगा तो मिथ्यात्व प्रबल होते निगोद तक चले जाएगा। यदि एक समय के परिणाम के अंदर में तू प्रसर गया, परिणाम में ही तेरा सर्वस्व रहा, भले इस परिणाम के अंदर में शुद्धता प्राप्त करने का अभिप्राय हो, लेकिन तू परिणाम में प्रसर गया, उस परिणाम में प्रसरने का फल निगोद है। प्रभु एक बार द्रव्य में प्रसर जा, ये व्यक्त है द्रव्य में प्रसरने का, द्रव्य में जमने का, द्रव्य में लीन होने का, द्रव्य में घन होने का। उसमें करना कुछ नहीं है, बस मैं द्रव्य हूं, ऐसा अभिप्राय, ऐसी मान्यता, ऐसा विश्वास, ऐसी स्वीकृति होनी चाहिए। सोगानी जी साहब कहते हैं कि मार्ग बहुत सरल है, बहुत सुगम है। श्रीमद जी कहते हैं सरल है, सुगम है, सहज है, लेकिन सस्ता नहीं है। परिणाम का लक्ष्य रहे और द्रव्य की दृष्टि हो जाए। लक्ष्य एक का, ज्ञान दो का, समय एक, इसको कहते हैं सम्यक ज्ञान। और ये सम्यक ज्ञान मुफ्त में, मुफ्त में और मुफ्त में ही प्रकट होता है, प्रयत्न से प्रकट नहीं होता। क्योंकि जिसकी दृष्टि द्रव्य के ऊपर होती है उनके परिणाम के अंदर में आत्मा की अनुभूति सहज प्रकट हो जाती है। कल भी कहा था, अनुभूति प्रकट करने की चीज नहीं है, अनुभव प्रकट होती हुई व्यवस्था है, अपने आप प्रकट होती हुई व्यवस्था है। तो देखना है द्रव्य के ऊपर, लक्ष्य द्रव्य का, अहमपना द्रव्य का, मैं एक हूं। ये बात समझना होगा कि प्रत्येक परिणाम सत्य है, उसके फेरफार करने का विकल्प झूठा है। ध्रुव सदा ध्रुव रूप ही है, वो उत्पाद को क्या करेगा।
उत्पाद व्ययी सत है, उसको फेरने का विषय विकल्प झूठा है, आत्मा ध्रुव एक रूप है, वो परिणाम का क्या करे? ऐसा अद्भुत मार्ग, ऐसा अलौकिक मार्ग पूज्य गुरुदेव श्री के महान प्रताप से, भरत क्षेत्र के महान प्रभावना योग से, पूज्य गुरुदेव श्री माने इस युग के दूसरे महावीर, इस युग के दूसरे तीर्थंकरवत पुरुष, तीर्थंकर तो नहीं कह सकते हैं, तीर्थंकरवत पुरुष, जिन्होंने ऐसा काम किया कि चारों अनुयोगों को जिनवाणी के अंदर में कटिबद्ध करके जिस तरह से आत्मा को उभर कर लेकर आया सामने, उसमें सोगानी जी जैसे रत्न पके, जिन्होंने गुरुदेव कैसा गुरु तत्व है और सोगानी जी कैसा शिष्य तत्व है, इसका प्रमाण दिया, जिनकी एक वाणी के एक वाक्य से सम्यक दर्शन हो सकता है, ऐसा पूज्य गुरुदेव उनके ऐसे शिष्य सोगानी जी। हम सब भी वैसे बन सकते हैं। न्याय को पकड़े, नई को नहीं पकड़े, और न्याय को पकड़ के स्वभाव पे आ जाए, क्योंकि वस्तु में नई नहीं है। जो वस्तु नयातीत है उसको नई की अपेक्षा क्यों लगाना? नई नियम से सापेक्ष होती है, वस्तु नियम से निरपेक्ष है। निरपेक्ष नया मिथ्या, सापेक्ष नया सत्य। यदि अपन निश्चय नहीं से आत्मा को देखेंगे तो बिना सोचे बिना विकल्प के व्यवहार नहीं खड़ा हो जाए, छूट नहीं पाएंगे। उसलिए नई का पक्ष को छोड़कर स्वभाव के पक्ष में आकर मैं वर्तमान में परिपूर्ण परमात्मा हूं ऐसा जानकर, ऐसा मानकर, मैं ज्ञाता दृष्टा नहीं हूं, ये बात माननी होगी। जानना देखना परिणाम का स्वभाव है, मेरा स्वभाव नहीं है। हमने आज तक माना मैं करने वाला नहीं, ज्ञाता दृष्टा, जानना देखना, ये जानना देखना परिणाम का स्वभाव है, अपरिणामी का स्वभाव नहीं है। मैं तो ज्ञायक मात्र वस्तु हूँ, मैं तो त्रिकाली अपरिणामी परम पारमार्थिक भाव मात्र निर्विकल्प वस्तु हूँ। ऐसा ज्ञान श्रद्धान सभी के अंतरंग में सहज मात्र में हो, ऐसी मंगल भावना।